अगर इंसानों की उत्पत्ति बंदरों से हुई है तो बाकी बचे बंदर इंसान क्यों नहीं बन पाए? उनके साथ इतना भेदभाव क्यों हुआ, जिस कारण वो आज भी पेड़ पर रहते हैं? चलिए जानते हैं। करोड़ों साल पहले बंदर पेड़ों पर रहा करते थे, लेकिन फिर कुछ बंदरों ने सोचा कि चलो यार पेड़ से उतरकर धरती पर जाते हैं, वही खाने की खोज करेंगे। वहीं उन्होंने फिर अपने पैरों से चलना शुरू कर दिया, बल्कि आज के इंसानों की तरह जिन बंदरों ने पेड़ पर रहना ठीक समझा, वो आज भी हाथ और पैर से चलते हैं, उनमें कोई ज़्यादा बदलाव नहीं आया। लेकिन अभी भी चलने वाले बंदरों के हाथ बड़े बड़े थे, वो आज के इंसान की तरह नहीं थे। वो इसलिए नहीं थे क्योंकि वो पेड़ों पर लटक लटक कर भागते थे। अब जब वो पेड़ों से ज़मीन पर शिफ्ट हो गए तो उन्होंने हाथों का इतना यूज़ नहीं किया, जिस कारण वो धीरे धीरे छोटे हो गए। लेकिन फिर उनका सिर का आकार कैसे अलग हुआ? ज़मीन वाले बंदरों ने अलग अलग एक्टिविटी करना शुरू किया, जिससे उनका दिमाग ज़्यादा यूज़ होने लगा। उसकी वजह से उनके शक्ल में भी बदलाव आने लगे। यह बदलाव इतने धीरे धीरे हुए, उनको होने में करोड़ों साल लग गए।